A और An का यूज करने में काफ़ी गलतियाँ होती हैं। जैसे मैन एम है तो हम लोग लगा देंगे यहाँ पे ए लगेगा, यहाँ पे डब्लू है तो भी लगा देंगे ए लगेगा, यहाँ पे यू है वावेल है यहाँ पे एन लगा देते हैं, ई है यहाँ पे एन लगा देते हैं, बी है तो ए लगाएंगे, यहाँ पे एन लगा देंगे। तो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। ए मैन ये तो सही है, ए ओ मैन इसको पढ़ते हैं ओ मैन, क्या पढ़ते हैं ओ मैन, तो अ से शुरू हो रहा है, ये क्या है, ये स्वर है, ठीक है। मतलब जब पढ़ रहे हैं तो ये स्वर व्यंजन से स्टार्ट हो रहा है, इसलिए यहाँ पे एन लगेगा, ठीक है। यहाँ पे एन गलत है, यूनिट य से शुरू हो रहा है इसलिए यहाँ पे बस ए लगेगा, ठीक है, एन ये गलत हो जाएगा। यूरोपियन ये भी इसको य से शुरू हो रहा है, यूरोपियन पढ़ेंगे तो यहाँ पे एन लगेगा, अरे सॉरी ए लगेगा, ठीक है। यहाँ पे ए बॉय सही है, एन ऑरेंज सही है, ऑरेंज अ से शुरू हो रहा है इसलिए एन सही है। इसका मतलब है कि अगर स्वर साउंड से स्टार्ट होगा, स्वर जैसे ही बोलेंगे ऑरेंज, ऑरेंज, यहाँ पे अ से शुरू हो रहा है, अ क्या है, स्वर है, इसलिए यहाँ पे लगाएंगे एन। अगर मैन बोलेंगे यहाँ पे म से शुरू हो रहा है, म व्यंजन है इसलिए ए लगाएंगे, बस यही अंतर होता है। इंग्लिश वावेल पे नहीं जाएंगे, हिंदी वावेल पे जाएंगे, ठीक है। हिंदी में जैसे यूनिट, अब इंग्लिश में तो ये वावेल है लेकिन एन नहीं लगाएंगे क्योंकि ये यूनिट, यूनिट पढ़ेंगे, य से शुरू हो रहा है इसलिए यहाँ पे ए लगाएंगे क्योंकि यह जो शुरू हो रहा है य से शुरू हो रहा है, इसका साउंड जो है व्यंजन से स्टार्ट हो रहा है इसलिए यहाँ पे ए लगाएंगे, ठीक है। तो हम इसका रूल अच्छी तरीके से समझेंगे आगे। use of a और एन, तो choice between a और an is determined by sound. ये साउंड पर निर्भर करता है कि ए और An ka use kaise करेंगे। जैसे अब लिखा है यहाँ पर a is used before words beginning with a consonant, ऐसे वर्ड जो व्यंजन, व्यंजन स्वर से स्टार्ट होंगे उसके आगे ए का प्रयोग करेंगे। जैसे यहाँ पे use of a में लिखा गया है ए बॉय, तो बॉय लिखा गया है, अब इसके पहले ए क्यों लगाया गया है। अब बॉय, बॉय को पढ़ेंगे बॉय ऐसे लिखेंगे बॉय, यहाँ पे ब है, ब क्या है, व्यंजन है। अब व्यंजन साउंड वाले के साथ ए का यूज करेंगे, ठीक है। तो a is used before beginning with a consonant sound, व्यंजन स्वर के साथ ए का यूज करेंगे। जैसे दूसरा है पेन, प से शुरू हो रहा है, प भी व्यंजन है इसलिए यहाँ पे ए का यूज करेंगे, ठीक है। जैसे हैन है, हैन, ह से शुरू हो रहा है, ह व्यंजन है, इसलिए ए का प्रयोग करेंगे। तो व्यंजन स्वर वाले वर्ड के साथ हम ए का यूज करेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे लिखा गया है मैन, अब मैन के पहले क्या लगाएंगे, ए लगाएंगे, एन लगाएंगे। मैन म से शुरू हो रहा है, म क्या है, व्यंजन है, इसलिए ए का यूज करेंगे, ठीक है। तो ए का यूज कहाँ पे करेंगे, ए का use consonant with consonant sound. तो पहला आप रूल नंबर है कि कॉन्सोनेंट साउंड के साथ ए का प्रयोग करेंगे। तो पहली बात, बी जो है वो कॉन्सोनेंट है और ऊपर से जब पढ़ेंगे तो ब, इसका साउंड भी कॉन्सोनेंट है, इसलिए ए का यूज करेंगे। यही लिखा गया कॉन्सोनेंट विथ कॉन्सोनेंट साउंड के साथ ए का यूज करेंगे। जैसे यहाँ पे पुअर बॉय है, पुअर बॉय में प से शुरू हो रहा है, पी व्यंजन है, अब उसका उच्चारण करेंगे तो वो भी प आ रहा है, प भी व्यंजन है, इसलिए ए का यूज करेंगे, ठीक है। दूसरा है वावेल विथ कॉन्सोनेंट साउंड, दूसरा है वावेल्स विथ कॉन्सोनेंट साउंड। अब इसका क्या मतलब है, जैसे यूनिट है, यूनिट, अब इसके लगा पहले लगाना है ए या एन। यूनिट, यूनिट ये शुरू हो रहा है य से, ठीक है। यू क्या है, वावेल है, यू जो है आपका क्या है, ये वावेल है, लेकिन इसका जो साउंड क्या है, य, य से शुरू हो रहा है। य क्या है, हिंदी में व्यंजन, इसको बोलते हैं व्यंजन, इसी को बोला गया है वावेल विथ कॉन्सोनेंट साउंड। तो ये य से शुरू हो रहा है, व्यंजन से स्टार्ट हो रहा है, इसलिए इसके पहले ए का यूज करेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे लिखा गया है यूनिवर्सिटी, ये भी य से शुरू हो रहा है, या इस, इसलिए इसके पहले ए लगाया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे लिखा गया है ई डब्ल्यू ई, ठीक है, इसके पहले भी ए लगाया गया है। यहाँ पे देखिए यूजफुल थिंग, ठीक है, यूजफुल मतलब य से शुरू हो रहा है, ठीक है, यूजफुल य से शुरू हो रहा है। कॉन्सोनेंट साउंड के साथ स्टार्ट होगा तो उसके पहले ए लगाएंगे, तो यहाँ पे ए लगा हुआ है, a useful thing, a uniform, a eulogy, European. जैसे यहाँ पे लिखा गया है यूरोपियन, इसको पढ़ेंगे हिंदी में यूरोपियन। अब ये शुरू हो रहा है य से, य है आपका कॉन्सोनेंट, कॉन्सोनेंट पढ़ेंगे इसको यूरोपियन, कॉन्सोनेंट साउंड है, इसलिए इसके पहले लगाएंगे ए, ठीक है। लेकिन ई जो है ये वावेल है, वावेल विथ कॉन्सोनेंट साउंड के साथ ए का प्रयोग करेंगे, ठीक है।
Use of an, an का यूज कहाँ पे करेंगे? use of an पहला है वावेल विथ वावेल साउंड। इसमें कई एग्जाम्पल है, An ass, an active, an ant. मैं एक दो तीन लेकर समझा देता हूँ। जैसे यहाँ पे लिखा गया है एनिमी, क्या लिखा गया है? एनिमी। एनिमी माने शत्रु। अब इसको हिंदी में कैसे लिखेंगे? एनमी, एनिमी। यहाँ पे शुरू हो रहा है ए से, ए क्या है? स्वर है, इसलिए यहाँ पे आगे लगाएंगे एन, बस यही है। तो vowel with vowel sound, E vowel है, अब इसको पढ़ेंगे तो फिर भी वावेल ही आ रहा है, इसलिए इसको बोलेंगे वावेल विथ वावेल साउंड। तो इसके पहले एन का यूज करेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे है इंडियन, क्या है? इंडियन, इंडियन, इसको पढ़ेंगे तो ई से स्टार्ट हो रहा है, तो यहाँ पे आई वावेल है। अब इसको जब पढ़ेंगे तो फिर भी वावेल ही आ रहा है, इंडियन ई से, तो इसके पहले लगाएंगे An इंडियन, ठीक है, एन। इसके पहले क्या लगाएगा? एन। ऑपरेटर, ऑपरेटर ओ से शुरू हो रहा है, इसलिए इसके पहले एन लगा है, ठीक है। अम्ब्रेला, ये भी ओ से शुरू हो रहा है, इसलिए इसके पहले एन लगा है। तो वावेल विथ वावेल साउंड, मतलब उसका साउंड जो है वावेल से शुरू होना चाहिए, मतलब जैसे ही पढ़ेंगे स्वर से स्टार्ट होना चाहिए। जैसे एन इंजन, यहाँ पे ई से शुरू हो रहा है तो इसके पहले एन लग गया है, ठीक है। एन इंजन, एन इडियट, और भी एग्जांपल है। ओनियन, ओ से शुरू हो रहा है, ठीक है। अब दूसरा है, दूसरा रूल है कॉन्सोनेंट विथ वावेल साउंड। अब व्यंजन होगा लेकिन साउंड क्या होगा? वावेल। दूसरा रूल है कॉन्सोनेंट विथ वावेल साउंड। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे लेके समझते हैं, जैसे पहला दिया है M A, N M A लिखा है, तो लिखा है एम ए। अब यहाँ पे एम लिखा है, एम क्या है? कॉन्सोनेंट है, एम कॉन्सोनेंट है, लेकिन जब इसको पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे एम ए, तो एम ए अब क्या हो गया? ये, ये वावेल हो गया। तो कॉन्सोनेंट विथ वावेल साउंड, मतलब कॉन्सोनेंट तो है, कॉन्सोनेंट तो है, लेकिन इसको जब पढ़ रहे हैं तो वावेल आ रहा है, तो इसके पहले एन लगेगा, ठीक है। जैसे आई ए एस, अब इसको पढ़ेंगे आई ए एस, आई तो शुरू हो रहा है ओ से, तो इसके पहले क्या लगाएंगे? एन आई ए एस। इसी प्रकार है M L A, M L A, M A से शुरू हो रहा है, इसी, इसीलिए इसके पहले एन लगा है। जैसे दूसरा एग्जांपल लेते हैं, जैसे एम कॉम, एम, एम पढ़ेंगे इसको, ए से शुरू हो रहा है इसलिए इसके पहले एन लगेंगे, तो इसी को बोला गया है consonant with vowel sound. Consonant से स्टार्ट हो रहा है लेकिन वावेल साउंड है, इसलिए इसके पहले एन लगा हुआ है। और एग्जाम्पल है इसमें N M S C, M S C, M B B S, इसके पहले भी यहाँ पे एन लगा हुआ है, ठीक है, ठीक है। तीसरा और लास्ट है before words beginning with a silent H. कहीं कहीं पे एच जो है साइलेंट रहता है, जैसे यहाँ पे लिखा गया है एच ओ यू आर, इसको पढ़ेंगे आवर, आवर, ये अ से शुरू हो रहा है इसलिए इसके पहले लगाएंगे एन। यहाँ पे एच साइलेंट है। ऑनर, यहाँ पे भी एन लगा है। ऑनर, ऑनर माने सम्मान, ऑनर का मतलब होता है सम्मान। यहाँ पे ऑनर, इसको पढ़ेंगे आवर, ये होगा ऑनर। यहाँ पे एच साइलेंट है तो ये शुरू हो रहा है अ से, यहाँ पे भी लगाएंगे एन, ठीक है। वावेल साउंड है ना तो एन लगाएंगे, जैसे an honest, an honourable, an honorary, ठीक है। ये सब एन ईयर, इसको पढ़ेंगे ईयर, ठीक है, एच ई आई आर, यहाँ पे एच साइलेंट है, एन ईयर पढ़ेंगे इसको, तो यहाँ पे एन लगा है, ठीक है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए मेरी अगली वीडियो का।